Hello friends, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं गेहूं के आटे का बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और tasty nasta. आप एक बार इस नाश्ते को बनाकर खा लेंगे तो समोसे कचौड़ी खाना भी भूल जाएंगे। इस नाश्ते को बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट में ये नाश्ता बनकर तैयार हो जाता है। तो चलिए फ्रेंड, बिना किसी देरी के फटाफट से इस नाश्ते को बनाना स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लें। साथ में जो घंटी आती है उसे भी ज़रूर प्रेस कर दें ताकि हमारे चैनल पर जब भी नई वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन यानी कि मैसेज आपको मिल सके और आप फटाफट से वीडियो को वॉच कर सकें। तो चलिए फ्रेंड, बिना किसी देरी के फटाफट से इस नाश्ते को बनाना स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड, इस नाश्ते को बनाने के लिए हमें चाहिए होगा गेहूं का आटा। तो यहाँ पर हमने एक कप जितना गेहूं का आटा लिया है, इसे हमने अच्छे से छान लिया है। तो महीन वाले पार्ट इस्तेमाल करना है। गेहूँ के आटे को अब हम एक बोल में ट्रांसफ़र कर देंगे। उसके बाद जिस कप से हमने गेहूं का आटा लिया है उसका आधा कप हम यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे चावल का आटा। इससे हमारा नाश्ता बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और tasty बनेगा। तो चावल के आटे को आपको एक बार अच्छे से छान लेना, उसके बाद इस्तेमाल करना है। साथ ही इन सभी चीज़ों को डालने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई कप जितनी फ्रेश दही। तो मेक श्योर कीजिएगा बहुत ज़्यादा दिन की खट्टी दही का इस्तेमाल ना करें। इसके बाद सेम कप से हम इसमें एक चौथाई कप जितना डालेंगे पानी और इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे। तो देखिए इस तरह से आपको इसे अच्छे से मिलाते जाना है और थोड़ा-थोड़ा पानी डालते जाना है। तो इसे आपको जिस तरह से आप पकौड़े के लिए बेसन फेंटते हैं उसी तरह से आपको इसे फेंटना है और इसे आपको जब तक फेंटना है जब तक कि ये जो बैटर है वो हल्का सा लाइट नहीं हो जाता। तो देखिए इस तरह से हमें एक से दो मिनट के लिए इसे अच्छे से बीट करना है। आप चाहें तो बीटर की हेल्प से भी इसे बीट कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमने इसे अच्छे से बीट कर लिया है। तो अब इसे हम दो से तीन मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ देंगे। तो जब हमारा बैटर अच्छे से फूल जाएगा हम इसमें ऐड करेंगे दो से तीन चम्मच के करीब सूजी। सूजी डालने से हमारा जो नाश्ता है वो बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनता है। तो एक बार जब बैटर अच्छे से फूल जाएगा तब हम सबसे लास्ट में इसमें सूजी ऐड करेंगे, क्योंकि सूजी को हमें बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं बनाना है। क्योंकि यहाँ पर हमने थोड़ी सी सूजी डाली है तो सूजी डालने से हमारा जो बैटर होगा वो थोड़ा सा गाढ़ा हो जाएगा। इसके लिए हम इसमें थोड़ा सा पानी और एडजस्ट कर लेंगे और इसे हम फिर से अच्छे से एक मिनट के लिए बीट कर लेंगे। तो यहाँ पर अब अपने बैटर को हम दो से तीन मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ देंगे, तब तक कि हमारी जो सूजी है वो अच्छे से फूल जाएगी। जब तक हमारा बैटर रेस्ट कर रहा है तब तक कि अपनी हम चटनी की तैयारी कर लेते हैं। तो फ्रेंड, चटनी बनाने के लिए सबसे पहले हम एक मिक्सिंग जार ले लेंगे और इसमें हम ऐड करेंगे आधा कप जितनी नारियल। तो यहाँ पर हमने फ्रेश नारियल का इस्तेमाल किया है, इससे हमारी जो चटनी का टेस्ट है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। तो नारियल को हमने इस तरह से छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर दिया है ताकि इसे पीसने में परेशानी ना हो। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़े से रोस्टेड चने, तकरीबन दो छोटे चम्मच जितना। तो अगर आपके पास रोस्टेड चने नहीं है तो आप इसकी जगह पर रोस्टेड पीनट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोनों ही चीज़ों को डालने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा अदरक। तो यहाँ पर अदरक आपको इस तरह से छोटे-छोटे टुकड़ों में कट करके डालनी है। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे दो कलियाँ लहसुन की। अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो आप लहसुन को स्किप कर सकते हैं। इसके साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे तीन से चार हरी मिर्च। हरी मिर्च आप अपने स्पाइस के अकॉर्डिंग ही डालिएगा। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे तीन से चार कड़ी पत्ते। इससे हमारी चटनी बिल्कुल साउथ जैसी लगेगी। तो ये टोटल ऑप्शनल है, अगर आपके पास हो तो आप डालें। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक और नमक डालने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई कप जितना पानी। तो पानी आपको बहुत ही कम डालना है, जितना आपको रिक्वायरमेंट है और जितना आपको थिक चटनी चाहिए उस हिसाब से डालना है। तो चलिए फ्रेंड, इसे हम फटाफट से पीस लेते हैं।
तो यहाँ पर हमारी ये चटनी बनकर रेडी हो चुकी है और आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा थिक और क्रीमी है। ये बिल्कुल भी पानी पानी नहीं है, आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर। तो सबसे पहले अपनी चटनी को हम एक बोल में ट्रांसफ़र कर देंगे। तो यहाँ पर हमने इसमें थोड़े से रोस्टेड चने का इस्तेमाल किया, जिससे हमारी जो चटनी है वो बिल्कुल भी पानी पानी नहीं लगेगी, ये थोड़ी सी थिक बनेगी और एकदम क्रीमी लगेगी। तो ये एक सीक्रेट है, इससे हमारी चटनी बहुत ज़्यादा अच्छी बनती है। साथ ही अब अपनी चटनी को हम थोड़ा सा और स्पेशल बनाने के लिए इसमें एक तड़का लगाएंगे। तो तड़का लगाने के लिए सबसे पहले तड़का पैन में हम थोड़ा सा तेल गरम कर लेंगे। तो तकरीबन एक से दो चम्मच के करीब तेल गरम करना है। जैसे ही हमारा तेल गरम हो जाएगा हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी महीन वाली राई और साबुत जीरा। तो दोनों की क्वांटिटी सेम रहेगी। इसके बाद जैसे ये दोनों चीज़ें अच्छे से चटक जाएंगी हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी से कड़ी पत्ते और इस तड़के को हम फटाफट से चटनी में ऐड कर देंगे। तो तड़का डालने के बाद अब चटनी को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो अपनी चटनी को अपने हिसाब से थोड़ा सा पतला और गाढ़ा बना सकते हैं इस टाइम पे। तो यहाँ पर हमारी ये चटपटी सी चटनी बनकर रेडी हो चुकी है। तो इसे अब हम साइड में रख देंगे और फटाफट से अपने नाश्ते को बनाना स्टार्ट करेंगे। तो हमारे बैटर को रेस्ट करते हुए तीन से चार मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से हमारा बैटर फूल चुका है। तो अब फटाफट से इसमें ऐड करेंगे थोड़े से स्पाइस। तो सबसे पहले हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच जितना साबुत जीरा। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे थोड़े से फ्रेश बारीक कटे हुए कड़ी पत्ते के टुकड़े। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे दो से तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च। हरी मिर्च आप अपने स्पाइस के अकॉर्डिंग ही डालिएगा। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे एक बारीक कटा हुआ प्याज। तो अगर आप प्याज नहीं खाते हैं तो प्याज की जगह पर आप दूसरी कोई सब्ज़ी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जो भी सब्जियां पसंद हो वो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने इसे simple रखा है क्योंकि प्याज सभी के घरों में होता है। तो प्याज डालने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़े से बारीक कटे हुए अदरक के टुकड़े। ये नाश्ते में बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं। अगर आपको अदरक का टेस्ट पसंद है तो आप डालें। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी फ्रेश बारीक कटी हुई हरी धनिया और स्वाद अनुसार हम इसमें ऐड करेंगे नमक। और इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करते हुए आपको इसे एक से दो बार अच्छे से इस तरह से बीट कर लेना है। अगर आपको लग रहा है कि सूजी फूलने के बाद थोड़ी सी गाढ़ा हो चुका है बैटर तो इसमें थोड़ा सा पानी डालकर आपको इसे फिर से अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो बैटर की जो कंसिस्टेंसी होगी वो बहुत ज़्यादा पतली भी नहीं होगी और बहुत ज़्यादा गाढ़ी भी नहीं होगी। तो देखिए इस तरह से आपको इस बैटर से अपने नाश्ते को बनाना है। तो चलिए फ्रेंड फटाफट से अपने नाश्ते को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले एक पैन में हम थोड़ा सा तेल गर्म होने के लिए रख देंगे। जैसे ही हमारा तेल अच्छा गर्म हो जाएगा, एकदम हॉट गर्म हो जाएगा, तब अपने नाश्ते को हम बनाना स्टार्ट करेंगे। तो इस नाश्ते को बनाने से पहले हम बैटर को अच्छे से मिक्स कर लेंगे हाथों से। इसके बाद इस तरह से हम थोड़े-थोड़े अमाउंट में हाथों से ही इसे शेप दे देंगे। अगर आपको हाथों से बनाने में डर लगता है तो आप इसे चम्मच से भी बना सकते हैं। तो इस तरह से हम इसकी छोटी-छोटी बॉल्स बनाकर रेडी करेंगे। तो इस तरह से आपको इसे ओवल शेप में बनाना है, राउंड शेप में नहीं। तो देखिए यहाँ पर हमने सारे नाश्ते को एक साथ तेल में डाल दिया है और ये फूल जाते हैं एक से दो मिनट में अगर आपका तेल बहुत ही अच्छा गर्म होगा। तो तेल को बहुत ही अच्छे से गर्म करना है ताकि आपका नाश्ता अंदर से अच्छे से कुक हो जाए और फूल जाए।
अगर आपका तेल बिल्कुल अच्छा गर्म नहीं होगा तो आपका नाश्ता बिल्कुल चपटा चपटा बनेगा, बिल्कुल भी फूलेगा नहीं। तो जब ये एक साइड से अच्छे से कुक हो जाएगा, हम इसे पलट देंगे और पलट करके दूसरी साइड भी अच्छे से क्रिस्पी होने तक फ्राई करेंगे। तो जैसे ही हम इसे पलटेंगे, आप देखेंगे गैस की फ्लेम हमने बिल्कुल भी मीडियम नहीं रखी, हाई फ्लेम पर ही हम इसे फ्राई कर रहे हैं ताकि हमारा नाश्ता दोनों साइड से काफ़ी अच्छे से कुक हो जाए और बहुत ही जल्दी कुक हो जाता है क्योंकि हमने इसमें सूजी और चावल के आटे और गेहूँ के आटे का इस्तेमाल किया है, तो बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी है। तो देखिए इस तरह से आपको इसे अलट पलट कर दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से कुक करना है। दोनों तरफ से जब ये अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तब हम इसे तेल से बाहर निकाल लेंगे और इसे हम गर्मा गर्म सर्व करेंगे। तो चलिए फटाफट से अपने सारे नाश्ते को निकाल लेते हैं और इसी तरह से अपने बाकी बचे नाश्ते को भी हम बना लेते हैं। तो फ्रेंड्स बनकर रेडी हो चुका है हमारे गेहूं के आटे का ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और tasty नाश्ता। आप देख सकते हैं देखने में जितना टेम्पटिंग लग रहा है, खाने में उससे भी ज़्यादा tasty होता है। अब मैं आपको इसकी क्रिस्प सुना देती हूँ। देखिए वो कितना ज़्यादा क्रिस्पी हमारा ये नाश्ता बनकर रेडी हो चुका है और ये अंदर से बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनता है और बाहर से बहुत ही क्रिस्पी। तो ज़रूर से बनाइएगा। आप इसे किसी भी चटनी के साथ इंजॉय कर सकते हैं, चाय के साथ ले सकते हैं। I hope आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। हम मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में ऐसी नई मज़ेदार रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Bye bye and take care and thanks for watching.